नमस्कार प्यारे साथियों, मैं अंकित कुमार आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Examcart Live पर। तो आज है ट्वेंटी थर्ड ऑफ October, discuss करेंगे मोस्ट इंपोर्टेंट Current Affairs आज की। चलिए, हाल ही में वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2022 जारी किया गया, इसे किस संस्थान द्वारा जारी किया जाता है? वर्ल्ड बैंक, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, या फिर विश्व आर्थिक मंच, या फिर Oxford poverty and human development initiative और संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी कि यूएनडीपी। तो यही इसका करेक्ट आंसर है। बात करेंगे इसकी तो Oxford poverty and human development initiative और संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम के द्वारा इसको बेटा जारी किया जाता है। वैश्विक बहुआयामी गरीबी सूचकांक 2022 के अनुसार भारत में गरीबों की संख्या 2005-6 और 2019-21 के बीच में, यानी इस टाइम ड्यूरेशन के बीच में लगभग 415 मिलियन की गिरावट आई है। भारत में 2005 से 2006 के बीच 15 साल की अवधि के दौरान यानी कि लगभग कितने इकतालीस दशमलव पांच करोड़ लोग जो हैं ये गरीबी से बाहर निकले हैं, यानी कि इसी का पर्याय वाक्य है ये एक तरीके से, ठीक है। गरीबी 2005 और 6 में पचपन दशमलव एक प्रतिशत से गिरकर देश में जो गरीबी की दर है वो 2019-21 में कितनी हो गई है? सोलह दशमलव सिर्फ चार प्रतिशत। तो बहुत अच्छा सुधार हुआ है इस मामले में तो भाई। क्वेश्चन नंबर टू में आपसे पूछा गया है कि पानी की आपूर्ति बढ़ाने के लिए किस शहर में 135 साल पुराने जलाशय का निर्माण कराया जाएगा? तो मुंबई में। पूरे दक्षिण मुंबई में पानी की आपूर्ति बढ़ाने के लिए बृहन मुंबई नगर निगम यानी कि बीएमसी मालाबार हिल में 135 साल पुराने जलाशय का पुनर्निर्माण करेगी। इसका उद्देश्य शहर में पानी की कमी का जो संकट है उसको हल करना है। क्वेश्चन नंबर थ्री में आपसे पूछा गया है कि पिग्मी यूनिकॉर्न टिड्डा द्रविड़ एक्री, देखो यहाँ पे हम फिर से पढ़ेंगे, नाम थोड़ा सा बड़ा है, टिड्डा द्रविड़ एक्रियस अत्रामलाइकस, ठीक है, की खोज की गई है। भारत, श्रीलंका, ऑस्ट्रेलिया या फिर अफ्रीका। तो भारत में की गई है। टिड्डी जगत का एक नए सदस्य का नाम है ये, ठीक है। द्रविड़ दृश्य भूमि के नाम पर पिग्मी यूनिकॉर्न टिड्डा द्रविड़ एक्रियस अन्नामलाई, अन्नामलाइक्स या अत्रामलाइकस इसका नाम दिया गया है। टिड्डे की जो पहचान है वो तमिलनाडु में हुई है, ठीक है, पूर्वी शुष्क समतल क्षेत्र में एकत्र किया गया था। यहाँ पे देखेंगे हाल ही में भारतीय प्रतियोगिता आयोग ने किस कंपनी पर तेरह दशमलव सड़सठ करोड़ का दंड लगाया है? तो आप लोग ध्यान रखना, भारत ने लगाया है गूगल पर, ठीक है, अंतिम जुर्माना लगाया है। एंड्रॉयड मोबाइल डिवाइस इकोसिस्टम से संबंधित श्रेणियों में अपनी बाजार में प्रमुख स्थिति का दुरुपयोग करने के लिए। क्लियर है? Question number five, question number five में आपसे पूछा गया है, केंद्र सरकार ने तमिलनाडु और वाराणसी के बीच सांस्कृतिक और सभ्यतागत बॉन्डिंग को मजबूत करने के लिए एक महीने के कार्यक्रम काशी तमिल संगमम की घोषणा की है। यह कार्यक्रम कब से कब तक आयोजित किया जाएगा? तो आप ध्यान रखना 16 नवंबर से 16 दिसंबर तक इसका आयोजन किया जाएगा। ठीक है, अगर बात करोगे आप, यह अवधि तमिल महीने कार्तिकेय को कवर करेगी, जिसके दौरान सभी तमिल परिवार भगवान शिव की प्रार्थना करते हैं। और ये कार्यक्रम जो है एक भारत श्रेष्ठ भारत पहल का एक हिस्सा है। इसका उद्देश्य नई काशी और तमिलनाडु की सब बीच सभ्यता की कड़ी को फिर से जोड़ना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपसे पूछा गया है, नई पीढ़ी की जो बैलिस्टिक मिसाइल है अग्नि प्राइम का किस राज्य के तट से सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है? तो ओडिशा। ठीक है, ये आपको पूरी डिटेल दी हुई है यहाँ पे। अग्नि प्राइम मिसाइलों के अग्नि वर्ग का एक नई पीढ़ी का उन्नत संस्करण है, जिसे एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से एक मोबाइल लॉन्चर के जरिए परीक्षण किया गया। इसकी रेंज क्षमता जो है 1000 से 2000 किलोमीटर के बीच में है। अग्नि प्राइम मिसाइल जो है ये two stage propulsion propulsion two stage propulsion system, ठीक है, से चलती है और सॉलिड फ्यूल पर ये आधारित है। डीआरडीओ रक्षा मंत्रालय का अनुसंधान एवं विकास विंग है, जिसका लक्ष्य भारत को अत्याधुनिक रक्षा प्रौद्योगिकियों के साथ सशक्त बनाना है। डीआरडीओ की स्थापना उन्नीस सौ सैंतालीस में हुई थी। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। क्वेश्चन नंबर सेवन की अगर बात करोगे तो मातानी पछेड़ी कला तीन हजार वर्ष से अधिक पुरानी मानी जाती है। चित्रकला की इस शैली में देवी के विभिन्न रूपों की चित्रकारी की जाती है। इसे किस राज्य की कलमकारी भी कलमकारी भी कहा जाता है? किस राज्य की कलमकारी भी कहा जाता है? तो आप ध्यान रखना गुजरात। मातानी पछेड़ी कला तीन हजार वर्ष से अधिक पुरानी मानी जाती है। चित्रकला की इस शैली में देवी के विभिन्न रूपों की चित्रकारी की जाती है। गुजरात की कलमकारी भी कहा जाता है इस चित्रकला को। यह दक्षिण भारत की कलमकारी से मिलती जुलती है। ये बांस से बनी कलम का उपयोग करके इसकी पेंटिंग विधि में इस्तेमाल किया जाता है।
भारत में किस फसल की जेनेटिकली मॉडिफाइड वाणिज्यिक खेती की जा सकेगी? जेनेटिकली मॉडिफाइड तो सरसों, ठीक है, आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। Genetically engineering appraisal committee Delhi university के द्वारा विकसित जीएम मस्टर्ड को पर्यावरणीय तौर पर मंजूरी दी है, इसको ध्यान रखना। इसको अन्य नाम डी एम एच इलेवन भी है। भारत में अभी तक केवल जीएम फसल बीटी कॉटन की खेती को ही मंजूरी मिली है। जेनेटिक इंजीनियर अप्रेजल कमेटी पर्यावरण मंत्रालय के तहत एक सांविधिक समिति है। आगे देखेंगे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस राज्य से मिशन डेफ स्पेस लॉन्च किया? तो गुजरात से। क्लियर है। क्वेश्चन नंबर नाइन है जिसमें आपसे पूछा गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा मिशन डेफ स्पेस गुजरात में आयोजित हुए डेफ स्पेस के दौरान लॉन्च किया गया, ठीक है। उद्देश्य की बात करोगे तो अंतरिक्ष के क्षेत्र में डिफेंस फोर्सेज के लिए नवाचार करना, क्योंकि किसी भी विषय में सुरक्षित रहने के लिए अंतरिक्ष सुरक्षा के लिए काम करना होगा। Defence space agency Indian armed forces के लिए एक नई ट्राई सर्विस एजेंसी के तौर पर काम करती है, ठीक है। तो ये थे आज के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you very much.